हें गाईज गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप सब अच्छे होंगे आज बनाओंगी मतन करी धापा श्टायल मतन करी चलो स्टार्ट करते हैं मतन ये देखिए मैंने 1200 मतन लिया है उसको अच्छे से मैंने धो लिया है उसको मारी नट करके रखा है उसमें मैंने हल्दी पाउडर तोड़ा चोटी सी अद्रक और लाल मिर्च दो सुखी लाल मिर्च और काली मिर्च उसको अच्छे से मैंने ददरा पेस्ट किया है क्योंकि उसके बार ने एक मीडियम साइज का ऊसको प्याज मैंने उसको उसके बार फाइन पेस्ट करूँगे थोड़ा सा अलग टाइप कर बना रही हूँ तो आपकी कभी ट्राइ करिएगा बहुत अच्छे से लगता है ये मटन ऐसे बनाना ये देखे मैंने फाइन पेश्ट कर लिया है चलो अभी बनाएंगे मटन करी धाबा स्टाइल मटन करी ये देखे मैंने ग्यास में कड़ाई कर कर लिया है उसके बाद मैंने खड़ा मसला उसमें आड़ कर तो खड़ा मसला में मैंने लिया है दो तेजपत्ता दो इलाईजी बड़ी लाईजी छोटी लाईजी और दालचीनी नी मीडियम साइज का दालचीनी मैंने लिया है उसको अच्छे से उसके बाद मैंने चार इस पाउडर थोड़ा हल्दी डालती हूं ताकि बहुत अच्छा रहे कलर भी बहुत अच्छा रहे उसका उसके बाद मैंने अपनी क्वांटिटी के हिसाब से मैंने उसमें जो पेश्ट बना के रखा था उसमें आड किया है स्वाद के अकडिंग मैंने नमक डाला है उसका अच्छे से भून रही हूं और एक मीडियम साज का मैंने टमाटर लिया है मैं इसी टाइम टमाटर आड करती हूं उसका अच्छे से भूनती हूं उसके बाद थोड़ा सा ढग लेती हूं क्योंकि मसाल अच्छे से नरम हो जाए यह देखिया ओल भी छोड़ने लगा है उसके बाद जो मारिनिट करके मटन रखा था उसमें आड़ कर लेती हूँ मटन थोड़ा टाइम लगता है उसको पकने में इसलिए मैंने मीडियम ही फ्लेम रखा था कि लो मीडियम फ्लेम में ही मैंने मतन को उसको अच्छे से फ्राई कर रहे हूँ मतन को जितना अच्छे से भूनेंगे उसका टेस्ट बहुत Actsui आएगा और खड़ा मसला भी उसमें आड़ किया है ताकि टेस्ट भी बहुत अच्छा रहता है और खुस भी बहुत अच्छा आता है देखें मैंने उसमें पानी भी बिल्कुल आड़ नहीं किया यूंकि वह मारिनेट करते टाइम थोड़ा सा नमक डाला बस टेस्ट का अकड़ें उसे जब मसला फ्राय करें तो उसके बाद आड़ नमक आड़ किया तो वही पानी छोट रहा है तो मैंने बिल्कुल भी मैंने प और यह देखें मटन थोड़ा सा नरम भी हो गया है मैं बहुत टाइम इसको ढग लेती हूं ताकि मटन थोड़ा सा नरम हो जाए उसके बाद मैंने मीट मसला जो आड़ करती हूं एक स्पुन मैंने मीट मसला आड़ किया है अगर का अगर का ही गरा मसला बनाती हूं तो वह उसका टेस्ट बहुत अच्छा रहता है और खुस भी बहुत अच्छा आती है यह देखे मैंने पेसर कुकर में इसलिए आड़ किया थाकि मुझे मुझे मटन बहुत टाइम लेता है ना इसलिए मैंने सीटी आप चाहें कड अगी मैंने चैसलिंटी के दिक उसको अज़एगी मैंने चैसलिए मैंने पार मेंने अपनिय तंडा हो जाता है उसके बात मैंने धकन खोल देख़ा कितना अच्छा दिख रहा है माटन मेरा बहुत अच्छा से पग गया है इसका कलर भी देखिए बहुत अच्छा दिख रहा है रिच वाला कलर दिख रहा है आप इसे रोटी और प्राइस के साथ भी खा सकते हैं अगर चनल पे नई है तो लाइक और सस्क्राइब प्लीस करें जुसी बाला मटन बहुत अच्छा लगता है इसी प्रोसेस से आप मटन बनाए Heya अगर चनल पे नई है तो लाइक और सस्क्राइब प्लीस करें मिलतूं नेश्ट ब्लॉग پopfre अगर आपको मेरी वीडियो अच्छे लगी तो कमेंट करिए प्लीज आज के लिए बस इतना ही मिलतूं